Hello friends, welcome back to our channel again. आज हम बनाना सीखेंगे बाज़ार जैसा टेस्टी आम पना। आइए देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। इसके लिए हमें चाहिए 4 कच्चे आम, मीडियम साइज़ के या आपके पास जो जैसे भी हों। इसको हम छील के इसके गूंदे सारे निकाल लेंगे एक बाउल में। ये देखिए, इसको छील के निकाल लेंगे गूंदे। ये हमने सारे आम को छील कर और इसके गूंदे निकाल लिया है एक बाउल में। अब हम इसमें 5 कप हमने पानी मिला लिया है। ये देखिए, हमने पानी मिला लिया इसमें। अब इसे हम बॉयल करेंगे। 6 से 7 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसे बॉयल करना है ताकि ये अच्छे से पक जाए। ढक के बॉयल करेंगे। ये हमारा आम बिल्कुल अच्छे से बॉयल हो गया है। देखिए दोस्तों, बिल्कुल पक गया है आम हमारा। अब हमें चाहिए भुना हुआ जीरा 1 चम्मच, हाफ लेमन और कुछ पुदीने के फ्रेश पत्ते और ये आइस क्यूब्स। ये हम ब्लेंडिंग जार ले लेंगे और इसमें हम जो उबाले हुए आम हैं हमारे उसे हम इसमें डाल लेंगे सारे। ये देखिए, इसी तरह सारे उबले हुए आम को हम ब्लेंडिंग जार में डाल लेंगे। और पानी आप इसको बचा के रखिएगा दोस्तों, बाद में काम आ जाता है। ये देखिए, हमने सारे आम ब्लेंडिंग जार में निकाल लिए हैं। अब हम डालेंगे भुना हुआ जीरा इसमें, पुदीने के पत्ते। थोड़े से आप पुदीने के पत्ते बचा लीजिएगा, मेरे पास पहले से और रखे हुए थे। ये आइस क्यूब्स। अब हम इसमें कुछ चीनी डालेंगे, 1 चम्मच चीनी। अगर आपको मीठा और पसंद है तो और चीनी आप डाल सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। नमक, यहाँ मैंने 1 चम्मच नमक मिलाया है। अब मैं थोड़ा सा काला नमक मिला रही हूँ, हाफ टी स्पून काला नमक मिला लिया। अब हम हाफ लेमन इसमें स्क्वीज़ करेंगे। लेमन से दोस्तों टेस्ट बहुत बढ़ जाता है, तो आप अगर आपके पास हो तो ज़रूर स्क्वीज़ करिएगा, नहीं हो तो कोई बात नहीं। अब हम इसमें इसका ढक्कन लगा के इसे ब्लेंड करेंगे। ये देखिए, हमारा बिल्कुल अच्छे से ब्लेंड हो गया है पेस्ट। देखिए, एक अच्छा सा पेस्ट, स्मूथ पेस्ट बन गया है। अब हम कांच के ग्लास में इसको थोड़ा थोड़ा निकालेंगे। ये दोस्तों बहुत गाढ़ा है, इसलिए इसको थोड़ा ही निकालिएगा, हाफ ग्लास या फिर हाफ से भी कम।
अब और इसमें हम पानी मिला लेंगे तो वो फुल ग्लास हो जाएगा। अभी हम इसमें थोड़ा सा नमक मिलाएंगे। ये काला नमक हमने थोड़ा सा मिला लिया है और इसको अच्छे से स्पून से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग चीनी या नमक बढ़ा घटा सकते हैं, जैसा आपको पसंद आए। अगर मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप और चीनी डाल लीजिएगा। अब हम इसमें ठंडा पानी मिलाएंगे क्योंकि पना ठंडा ठंडा ही अच्छा लगता है। तो आप फ्रिज का ठंडा पानी इसमें मिक्स कर लीजिएगा। ये देखिए, अब गिलास भर के पानी इसमें मिला लिया है। अब इसको हम स्पून की हेल्प से फिर से मिक्स करेंगे अच्छे से। ये देखिए, अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए दोस्तों, कलर कितना अच्छा आया है। अब इसमें आइस क्यूब्स ऊपर से डालेंगे। अगर आप ज़्यादा ठंडा ना चाहते हो तो आइस क्यूब स्किप कर सकते हैं। अब इसको पुदीने के थोड़े पत्तों से गार्निश करेंगे। ये देखिए, हमारा टेस्टी आम पना बिल्कुल तैयार है दोस्तों। इतने पेस्ट में आप कम से कम 8 गिलास आम पना बना सकते हैं, बिल्कुल टेस्टी। और ये हमें गर्मियों के गर्म हवाओं से भी बचाता है। तो आप भी बनाइए और सबको पिलाइए। Thanks for watching दोस्तों। Please subscribe to the channel, like the video. Thank you, bye.